Hello friends, political science and international relations PSIR जो आपका एक बहुत फेमस ऑप्शनल सब्जेक्ट है हिंदी मीडियम के लिए, आज उसके एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं, है ना। जैसा कि आप लोगों को पता है कि पीएसआईआर हिंदी मीडियम के अंदर पॉलिटिकल साइंस यानी कि राजनीति विज्ञान, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, राजनीति विज्ञान और अंतर्राष्ट्रीय संबंध, इसकी कक्षाएं जल्दी MALUKA IAS में ऑप्शनल सब्जेक्ट की शुरू होने वाली है, जिसका क्लास के अंदर आ, हर चीज़ मैं समझाऊंगा, आपको लिखवाऊंगा भी, और किस तरह से इसकी आंसर लिखना है, Answer Writing प्रैक्टिस भी हम लोग रेगुलर करेंगे। तो आज उसके एक टॉपिक का हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं, उसका नाम है यथार्थवाद। ठीक है, टॉपिक का नाम क्या है? यथार्थवाद, जिसको बोलते हैं इंग्लिश में रियलिज्म। यथार्थवाद या रियलिज्म क्या है? यथार्थवाद या रियलिज्म एक धारणा है, एक विचारधारा है, जो कि आदर्शवाद के विपरीत विचार के रूप में आई। आदर्शवाद के विपरीत विचार के रूप में कौन सी विचारधारा आई? इसका नाम है यथार्थवाद। आदर्शवाद क्या बोलता था? आदर्शवाद ये बोलता था कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो राजनीति होनी चाहिए वो नैतिक सिद्धांतों के आधार पर होनी चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो राजनीति होनी चाहिए वो नैतिक सिद्धांतों के आधार पर होनी चाहिए, भले ही उसमें आपके देश को थोड़ा बहुत नुकसान ही हो जाए। उदाहरण के लिए भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की राजनीति, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति आदर्शवाद पर आधारित थी। और जब जम्मू और कश्मीर के अंदर कबायलियों के वेश में पाकिस्तानी सेना ने हमला बोल दिया था, तो जवाहरलाल नेहरू संयुक्त राष्ट्र संघ चले गए और संयुक्त राष्ट्र संघ जाकर उन्होंने सीज फायर करवा दिया, यानी कि युद्ध विराम करवा दिया। कुछ लोगों का मानना था कि भारत ने अपने ही राष्ट्रीय हितों से समझौता कर लिया। अगर जवाहरलाल नेहरू इस बात का वेट करते कि पहले भारतीय सेनाएं कबायलियों को पीछे धकेल कर पूरा कश्मीर ले लेती, उसके बाद वो सीज फायर करवाते तो बेटर होता। पर वो किससे संचालित थे? आदर्शवाद से संचालित थे। उनकी नैतिक धारणाओं में, उनकी राजनीति के अंदर, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का उनका जो आधार था वो किस पर आधारित था? नैतिकता पर। लेकिन यथार्थवादी क्या बोलते हैं? यथार्थवादी बोलते हैं कि कि किसी भी देश को अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में उन प्रतिमानों का पालन करना चाहिए जो उसके राष्ट्रीय हितों के विरुद्ध ना हो, बल्कि उसके राष्ट्रीय हितों का पोषण करते हो। यथार्थवाद का बेस है राष्ट्रीय हित। और मोर्गेंथाऊ नाम के एक विचारक ने, विचारक का नाम क्या है? मोर्गेंथाऊ। मोर्गेंथाऊ ने यथार्थवादी विचार के छह सिद्धांत दिए, और वो छह सिद्धांत क्या है जरा इसको हम समझते हैं। इतना समझ पा रहे कि नहीं आप कि ये यथार्थवाद आदर्शवाद के विपरीत विचार के रूप में सामने आया। मोर्गेंथाऊ ने क्या कहा? मोर्गेंथाऊ ने कहा कि राजनीति जो होती है वो मानव स्वभाव के वस्तुनिष्ठ नियमों के द्वारा संचालित होती है।
मोर्गेंथाऊ का कहना था कि मानव का जो स्वभाव होता है, राजनीति उससे संचालित होती है, ना कि नैतिक नियमों से संचालित होती है। और मानव का स्वभाव कैसा होता है यह समझिए। मोर्गेंथाऊ ने कहा कि मानव का स्वभाव होता है स्वार्थ से भरपूर। मानव का स्वभाव कैसा होता है? मानव स्वार्थी होता है और प्रभुत्व की लालसा रखता है। मानव इतना नैतिक नहीं होता कि अपनी शक्ति को दूसरे के साथ में शेयर करे। मानव स्वार्थी होता है और किसकी लालसा रखता है? प्रभुत्व की लालसा रखता है। इसका मतलब हुआ कि हर देश मानव स्वभाव के अकॉर्डिंग संचालित होता है। हर देश स्वार्थी होता है और होना चाहिए। मोर्गेंथाऊ ने कहा कि हर देश स्वार्थी होता है और उसे होना भी चाहिए और हर देश को प्रभुत्व की लालसा रखनी चाहिए। यथार्थवाद ये कहता है कि आपको किसी नैतिक सिद्धांत के चक्कर में नहीं पड़कर आपको अपने देश के प्रभुत्व को बढ़ाना चाहिए। अपने देश के प्रभुत्व को बढ़ाने के लिए अगर आपके ऊपर स्वार्थीपन का भी आरोप लगे तो वो स्वार्थीपन सही है। आप अपने देश का हित चाहते हो, ये गलत नहीं है, ये सही है। आप अपने देश के हित में दूसरे देश का हित भी चाहते हो तो ये भी सही है। ऐसा यथार्थवादियों ने कहा, जिसके प्रेरक कौन थे? मोर्गेंथाऊ। तो पहला सिद्धांत आपको समझ में आ गया, मानव स्वभाव जो होता है उसी से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति चलती है। और मानव स्वभाव कैसा होता है? मानव स्वभाव स्वार्थी होता है, प्रभुत्व की लालसा रखता है। दूसरा क्या है? राष्ट्रीय हित जो होते हैं, मानव जो जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में राष्ट्रीय हित जो है वो किसमें है? अगर यथार्थवादी चीज है राष्ट्रीय हित, तो राष्ट्रीय हित किसमें है? राष्ट्रीय हित है शक्ति प्राप्त करने में। जितना जो शक्तिशाली होगा उतना ही दुनिया में उसका प्रभुत्व होगा, उसका राष्ट्रीय हित। किसी देश का राष्ट्रीय हित है कि वो शक्तिशाली बने। किसी भी देश का राष्ट्रीय हित इस बात में है कि वो क्या बने। हर देश का राष्ट्रीय हित इस बात में है कि वो शक्तिशाली बने। राष्ट्रीय हित की धारणा में शक्ति एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है। राष्ट्रीय हित की धारणा में शक्ति ही सब कुछ है। तो पहला सिद्धांत, मानव स्वार्थी होता है, वो अपना प्रभुत्व चाहता है। दूसरा सिद्धांत कि राष्ट्रीय हित अगर सब कुछ होते हैं तो राष्ट्रीय हित का अर्थ क्या है? शक्तिशाली। एक राष्ट्र का राष्ट्रीय हित है ही इसमें कि वो ज्यादा से ज्यादा शक्तिशाली बने। बात समझ में आ गई? इसका मतलब जियो और जीने दो का सिद्धांत आपके निजी जीवन में तो सही हो सकता है, लेकिन जियो और जीने दो का सिद्धांत आपके राष्ट्रीय हित के विरुद्ध भी जा सकता है। जैसे अभी रूस और यूक्रेन के बीच में जो वॉर चल रहा है, हम कह सकते हैं कि रूस यथार्थवादी रवैया अपना रहा है। रूस को जब यह लगने लगा कि यूक्रेन अगर पश्चिमी देशों के प्रभाव में आ जाएगा, रूस को क्या लगने लगा कि यूक्रेन अगर पश्चिमी देशों के प्रभाव में आ गया, यूक्रेन अगर नाटो का सदस्य बन गया तो उसकी राष्ट्रीय हितों पर खतरा है, उसका जो शक्ति विस्तार करने का जो उसका सपना है वो पूरा नहीं हो पाएगा। इसलिए अपने राष्ट्रीय हितों से संचालित होकर उसने यूक्रेन पर हमला कर दिया। जो सार्वभौमिक नैतिक नियम है वो यहां ना लगाओ। हमारे नैतिक नियम का अर्थ होता है हमारा राष्ट्रीय हित।
यथार्थवाद क्या बोलता है? हमारे नैतिक नियम का अर्थ क्या होता है? हमारा राष्ट्रीय हित। तो पहला क्या है? मनुष्य अब पूछे रूस स्वार्थी है क्या? तो मोर्गेंथाऊ ने कहा हाँ रूस स्वार्थी है, जैसे मानव स्वार्थी होता है वैसे रूस स्वार्थी है। रूस क्यों पूरी दुनिया में अपना विस्तार चाहता है? क्योंकि मानव अपना प्रभुत्व बढ़ाना चाहता है, तो एक देश भी अपना प्रभुत्व बढ़ाना चाहता है और ये गलत नहीं है। ऐसा किसने कहा? मोर्गेंथाऊ ने। तो पहला क्या? प्रभुत्व की लालसा होती है देशों में। दूसरा क्या? कि राष्ट्रीय हित की अवधारणा शक्ति के रूप में अभिव्यक्त होती है। राष्ट्रीय हित जो है वो शक्तिशाली बनने में है। एक देश का राष्ट्रीय हित किस बात में है? कि वो देश शक्तिशाली बने। और तीसरा, राष्ट्रीय हित सदैव परिवर्तनशील होते रहते हैं। राष्ट्रीय हित जो है वो समय समय पर बदलते रहते हैं। समझ गए कैसे? एक उदाहरण लेते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले जब रशिया का विखंडन हुआ, यूएसएसआर का विखंडन हुआ, उससे पहले भारत जो था वो यूएसएसआर को अपना मित्र मानता था, सोवियत संघ को अपना मित्र मानता था, और यूएसए से हमारी दूरियाँ थी, हमने यूएसए से दूरियाँ बना रखी थी। लेकिन एक तरफ जब यूएसएसआर गिर गया, विखंडित हो गया, और भारत के अंदर भी अर्थव्यवस्था में सुधार होने लगा, अर्थव्यवस्था पूंजीवाद की ओर झुकने लगी, तो हमें नजर आया कि हमारे राष्ट्रीय हित यूएसएसआर के साथ रहने में नहीं है, हमारे राष्ट्रीय हित अमेरिका से दूरी बनाने में नहीं है, बल्कि अमेरिका के साथ सहयोग करने में है। राष्ट्रीय हित एक जैसे नहीं होते, है ना, दे आर डायनेमिक, वो परिवर्तित होते रहते हैं। इसका उदाहरण मैंने आपको दिया। उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले भारत इजराइल को मान्यता नहीं देता था। उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद भारत ने इजराइल को मान्यता दी, क्योंकि आतंकवाद से जिस तरह से इजराइल लड़ा था, हमें उसके साथ सहयोग की आवश्यकता है। हम भी आतंकवाद से ग्रस्त, इजराइल भी आतंकवाद से ग्रस्त। इजराइल ने अपना जो मॉडल डेवलप किया कि आतंकवाद से कैसे लड़ा जाए, हम उस मॉडल से कुछ सीखना चाहते हैं, हम उससे कुछ इंस्पिरेशन लेना चाहते हैं, कुछ सहयोग चाहते हैं, तो इजराइल हमारा दोस्त होना चाहिए। समझ में आया कि नहीं आया? हमारे राष्ट्रीय हित परिवर्तनशील होते हैं, दे आर डायनेमिक. बात समझ में आई? मोर्गेंथाऊ का कहना था नैतिकता मत थोपो, प्रभुत्व चाहता हूं। देश क्या चाहता है? प्रभुत्व चाहता है। दूसरा, प्रभुत्व या राष्ट्रीय हित जो है यही हमारा राष्ट्रीय हित है, और राष्ट्रीय हित किससे अभिव्यक्त होता है? शक्ति से। और तीसरा, राष्ट्रीय हित क्या फिक्स होते हैं? एक बार दोस्त तो सदा के लिए दोस्त नहीं, एक बार दोस्त सदा के लिए दोस्त तब तक जब तक कि हमारे राष्ट्रीय हितों में बदलाव ना आ जाए। हम उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद हमारे राष्ट्रीय हितों को अर्थव्यवस्था में ढूँढने लग गए, तो निश्चित रूप से अमेरिका हमारा सहयोगी बन गया। ठीक है, तो राष्ट्रीय हित जो होते हैं वो परिवर्तनशील होते हैं, दे आर डायनेमिक. तीसरा पॉइंट या तीसरी थ्योरी समझ में आई, यथार्थवादी राजनीति। श्वेत कबूतर उड़ाना राष्ट्रीय हित नहीं है, पंडित नेहरू के लिए लोग क्या बोलते हैं? जिस समय भारत चीन से हमले से जूझ रहा था, जिस समय भारत जो है कबायली हमले से जूझ रहा था, पंडित जी श्वेत कबूतर उड़ा रहे थे, यानी कि शांति का संदेश दे रहे थे। विश्व शांति अच्छी बात है, लेकिन आपका राष्ट्रीय हित क्या इसमें था कि आप थोड़ा सा पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर छोड़ देते? क्या आपका राष्ट्रीय हित इसके अंदर था कि आप चीन से युद्ध हार जाते? मजबूत बनिए, शक्तिशाली होना ही राष्ट्र के अस्तित्व का एक सिद्धांत है। मैं ये नहीं कह रहा है सही है, मैं ये कह रहा हूं कि ये मॉर्गेंथ्यू कहता है। राष्ट्रीय हित किसमें है? जो मॉर्गेंथ्यू ने थर्ड पॉइंट बताया। मॉर्गेंथ्यू का फोर्थ पॉइंट क्या है? ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। मॉर्गेंथ्यू का फोर्थ पॉइंट क्या है? विवेक राजनीति का सर्वोच्च गुण है। अच्छा, तो भाई मॉन्टेग्यू से लोगों ने पूछा तो ये कौन तय करेगा कि हमारा राष्ट्रीय हित किसमें है? मनुष्य, उसने क्या कहा मॉर्गेंथ्यू ने? मनुष्य का विवेक तय करेगा। मनुष्य कौन है? जो देश का शासन चला रहे, देश के शासन चलाने वालों का विवेक तय करेगा। रूस को लगने लगा कि यूक्रेन बस बहुत हो गया, इससे ज्यादा ये पश्चिमी देशों के साथ घुसा तो कहीं ना कहीं हमारे राष्ट्रीय हितों पर खतरा होगा। अब अगर युद्ध भी करना पड़े तो करेंगे। और व्लादिमीर पुतिन इस लेवल पर पहुंच गए कि अगर परमाणु हमला भी करना पड़ा तो भी करेंगे। No compromise with national interest. जब लोग कहते हैं कि क्या ये नैतिक है, तो व्लादिमीर पुतिन और यथार्थवादी राजनीति शास्त्री क्या बोलते हैं कि यस बिल्कुल सही है, रूस के राष्ट्रीय हितों से वो कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहे, गलत क्या है? उनको रूस के राष्ट्रीय हितों से किसी प्रकार का समझौता नहीं करना चाहिए। एक शासक से और क्या उम्मीद करते हो? एक शासक से इससे ज्यादा उम्मीद मत करो। अंतर्राष्ट्रीय शांति का क्या हुआ? वो अंतर्राष्ट्रीय शांति के पैरोकार जानते हैं। अगर राष्ट्रों के मध्य कोऑपरेशन का क्या हुआ, जियो और जीने दो की भावना का क्या हुआ, पड़ोसियों के साथ सहयोग का क्या हुआ, वो कहते हैं कि ये सभी बातें तब तक ही स्वीकार्य है जब तक कि वो मेरे राष्ट्रीय हितों पर आघात नहीं पहुंचाता है। समझ में आ गया? राष्ट्रीय हित किससे संचालित होता है? मनुष्य के विवेक से संचालित होता है। अगला पॉइंट देखिए, राष्ट्र के नैतिक मूल्यों और सार्वभौमिक नैतिक मूल्यों में अंतर होता है। सार्वभौमिक नैतिक मूल्य कौन कौन से होते हैं? ये एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है ना। सार्वभौमिक नैतिक मूल्य कौन कौन से होते हैं? सत्य, ठीक है, एक नैतिक मूल्य है कि नहीं कि सत्य बोलिए। एक नैतिक मूल्य है सत्य बोलो। एक नैतिक मूल्य है अहिंसा, प्रेम, सहयोग, शांति, भाईचारा, दया, ईमानदारी, न्याय। मॉर्गेंथ्यू कहता था निजी जीवन में अपनाओ श्रीमान, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इनकी बातें करने वाले आदर्शवादी होते हैं, यथार्थवादी नहीं होते। एक राष्ट्र दूसरे राष्ट्र के साथ रह ही तब सकता है जब शक्तियों का संतुलन हो जाए, है ना। अगर मैं आगे बढ़ रहा हूं, दूसरा राष्ट्र भी आगे बढ़ रहा है, हम दोनों वहीं रुकेंगे जब शक्ति संतुलन हो जाएगा। मेरे पास इतनी शक्ति होगी कि मैं सामने वाले को हरा सकूं और उसके पास भी इतनी शक्ति होगी कि वो मुझे हरा सके, तब हम युद्ध से बचेंगे।
अंतर्राष्ट्रीय शांति एक निर्बल और एक कमजोर के बीच में नहीं हो सकती है। निर्बल हमेशा दबा रहेगा, कमजोर हमेशा हावी रहेगा। इसलिए शक्ति प्राप्त करो। इन नैतिक मूल्यों को राष्ट्रीय हित के बीच में मत आने दो। राष्ट्रीय हित जो होते हैं वो इन नैतिक मूल्यों से नहीं बल्कि राष्ट्र के नैतिक मूल्यों से चलते हैं। राष्ट्र के नैतिक मूल्य क्या होंगे? आप समझ पा रहे बातों को? ठीक है। राष्ट्र के नैतिक मूल्य क्या होंगे? राष्ट्र के नैतिक मूल्य होंगे राष्ट्र की सुरक्षा, शक्ति प्राप्ति, नागरिकों के जीवन, संपत्ति और अधिकारों की रक्षा। मेरे पास एटम बम है और मेरा पड़ोसी मेरे नागरिकों को धमका रहा है, ऐसी स्थिति में तो क्या एटम बम मैंने कबर्ड में रखने के लिए रखा है? अगर मेरा पड़ोसी मेरे घर के अंदर बदमाशी कर रहा है, मेरा पड़ोसी राष्ट्र अगर मेरे साथ बदमाशी कर रहा है, तो मैं हथियारों का यूज भी करूंगा। मत बोलना वो अहिंसा के विरुद्ध है। अहिंसा का सार्वभौमिक नैतिक मूल्य निजी जीवन में अपनाओ। राष्ट्र का नैतिक मूल्य कौन सा होगा? नागरिकों की सुरक्षा, संपत्ति की सुरक्षा, अधिकारों की सुरक्षा, डेवलपमेंट की आवश्यकता। कोई भारत से पूछे, यार यूएसएसआर के दोस्त बनते थे, अमेरिका के साथ मिल लिए, विकास की आवश्यकता थी, ठीक है। फिलिस्तीन के दोस्त बनते थे, इजराइल के साथ मिल लिए, विकास की आवश्यकता थी। आतंकवाद से लड़ना भी तो विकास ही हुआ, ठीक है। स्वतंत्रता व हितों की रक्षा, हितों की रक्षा ही सबसे इंपॉर्टेंट बात है। तो एक तरफ अहिंसा का नैतिक मूल्य है, एक तरफ क्या है वो नैतिक मूल्य जिसको आप अहिंसा बोलते हैं, है ना। दूसरी तरफ क्या है? राष्ट्रीय हित। और यह राष्ट्रीय हित का नैतिक मूल्य कौन सा है कि आप युद्ध करो। अगर युद्ध और अहिंसा में से किसी एक को चुनना है, राष्ट्रीय हित युद्ध से पोषित होते हैं और अहिंसा से नहीं। अहिंसा से या शांति से अगर आपको अपने देश की टेरिटरी से कॉम्प्रोमाइज करना पड़े तो मोर्गेंथाऊ के अनुसार वो बेवकूफी है, वो यथार्थवाद नहीं है। यथार्थवाद का मतलब जो है उसके अकॉर्डिंग आचरण करो। प्रैक्टिकलिज्म जिसको कई बार बोलते हैं, रियलिज्म जिसको कई बार बोलते हैं, जो दिख रहा है वो वास्तविक है, जो अमूर्त चीजें हैं वो वास्तविक नहीं है, समझे? तो आज की दुनिया में हमको व्लादिमीर पुतिन की नीति क्या दिख रही है? यथार्थवादी दिख रही कि नहीं दिख रही है? वर्तमान समय में आपको रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की नीति क्या दिख रही है? यथार्थवादी दिख रही है। व्लादिमीर पुतिन से पूछो विश्व शांति के लिए खतरा हो, उसने कहा विश्व शांति जैसी बातें मैं नहीं कर रहा, मैं इतनी बात जान रहा हूं, रूस को राष्ट्रीय हित इस बात में है कि उसका पड़ोसी देश नाटो का सहयोगी ना हो, क्योंकि नाटो का सैनिक अड्डा अगर वहां बन गया, हमेशा हम अमेरिका और उसके सहयोगियों की रेंज में रहेंगे। क्यों रहने देंगे? यूक्रेन को इतना मारेंगे, इतना मारेंगे कि वहां पर नाटो का सैनिक अड्डा नहीं बनने देंगे। तो उनसे पूछो तो बढ़िया नैतिक बात हुई, यूक्रेन को तुम क्या ऑप्शन दे रहे हो? यूक्रेन को यह कह रहे हो कि या तो तुम हमारे दोस्त हो या हमारे शत्रु हो, वो तटस्थ होकर नहीं रह सकता क्या? उसने कहा तटस्थता का सिग्नेचर कर दे, तटस्थता की गारंटी ये मांग रहा हूं कि कभी नेटो में शामिल नहीं होगा।
तो नेटो के पीछे क्यों पड़े हो? क्योंकि नेटो और हम में विवाद है, शक्ति संतुलन नहीं है। नेटो हमारे देश के अंदर इंटरफेरेंस करना चाह रहा है, हम नहीं होना देना चाह रहे। अगर बीच में कौन आ गया? यूक्रेन। यूक्रेन को मारेंगे। नेटो के अड्डे कैसे बनवा देगा? अगर नेटो के अड्डे अगर आपने यूक्रेन के अंदर बनवा दिए तो नेटो की सेनाएं यूक्रेन में अपने सैनिक अड्डे लगाएगी और वहां से मिसाइलें तान देगी यूएसएसआर पे। सोवियत संघ तो नहीं रहा, रूस पे। क्या ये उसके लिए उचित होगा? क्या ये उसके राष्ट्रीय हितों के लिए उचित होगा? इसके लिए हिंसा भी करनी पड़े, खून खराबा भी करना पड़े, है ना, तो भी करेंगे। पॉइंट समझ में आ गया? हम्म अंतरराष्ट्रीय नैतिक मूल्य कौन कौन से हैं? सत्य, अहिंसा, प्रेम, सहयोग। सहयोग करेंगे, होना चाहिए, राष्ट्रीय हितों से कॉम्प्रोमाइज करके नहीं करेंगे। पांचवा सिद्धांत, ये तो हो गया। राष्ट्र के नैतिक मूल्य और सार्वभौमिक नैतिक मूल्यों में डिफरेंस होता है, ये हमारी बात हो गई है। अब आगे देखिए छठा सिद्धांत, राजनीतिक क्षेत्र की स्वायत्तता में विश्वास। उनसे पूछा कि राजनीति किन किन चीजों पर डिपेंड करती है, उसने कहा राजनीति सिर्फ राजनीति पर डिपेंड करती है। इसका मतलब यह हुआ कि राष्ट्रीय हित जो होते हैं वो राजनीति अपने आप तय कर लेगी, अन्य क्षेत्रों को राजनीति में मत घुसेड़ो। राजनीतिक क्षेत्र जो होता है वो स्वायत्त होता है, अन्य क्षेत्रों से संचालित नहीं होता। तो आप समझ गए होंगे, यथार्थवादी राजनीति अंतरराष्ट्रीय राजनीति का वो पहलू है, यथार्थवादी राजनीति अंतरराष्ट्रीय राजनीति का वो पहलू है जो ये कहता है कि आदर्शवाद जो है वो राष्ट्रों को कमजोर बनाता है। राष्ट्र को शक्ति या सत्ता प्राप्त करने की लालसा रखनी चाहिए, प्रभुत्व रखना, प्रभुत्व बनाने की लालसा रखनी चाहिए। एक राष्ट्र जब प्रभुत्व बनाने की लालसा रखता है तभी वो शक्तिशाली हो पाता है, और जब वो शक्तिशाली होगा तभी सुरक्षित होगा। शक्ति संतुलन का सिद्धांत, शक्ति संतुलन का मतलब दो, एक कमजोर और एक एक मजबूत राष्ट्र के बीच में कभी भी शांति नहीं रह सकती। उन्नीस सौ बासठ में चीन ने हम पर हमला बोल दिया। अभी डोकलाम क्राइसिस हुआ था 2015-16 में, बोल पाया हमला? नहीं। भारत मजबूत था कि नहीं था? अगर भारत मजबूत नहीं हो और चीन को बोलो देखो अंतर्राष्ट्रीय शांति का उल्लंघन हो जाएगा, भाईचारा, प्रेम, हिंदी चीनी भाई भाई इसका उल्लंघन हो जाएगा, तो वो मानेगा? मॉर्गेन वो कहता था वो ऐसे नहीं मानेगा, वो तब मानेगा जब उसको उसके एक्सपर्ट बताएंगे कि इंडिया पे मिसाइल मारी तो इंडिया भी मिसाइल मार देगा। जब उसको एक्सपर्ट ये बताएंगे कि आपने मिसाइल मारी तो वो संकी लोग हैं, वो एटम बम भी मार सकते हैं। तो पहली थ्योरी क्या है? मानव स्वभाव स्वार्थी है। दूसरी थ्योरी क्या है? राष्ट्रीय हित की अवधारणा जो है वही सबसे इंपॉर्टेंट है, और राष्ट्रीय हित में सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है? शक्ति।
तीसरा कॉन्सेप्ट क्या है? राष्ट्रीय हित हमेशा बदलते रहते हैं। मत कहना कि उसके दोस्त थे उसके दुश्मन क्यों हो गए। बिल्कुल, हाथ में गेंद लेने वाला कभी गेंद इधर करेगा कभी इधर करेगा। इंपॉर्टेंट है हमें क्या सूट करता है, हमें जो सूट करता है हम वो करेंगे, जिससे हमारे देश के नागरिकों का विकास होगा, जिससे हमारी सीमाओं की सुरक्षा होगी, जिससे हम अपने दुनिया में, इस दुनिया में अपने आप को प्रभुत्वशाली सिद्ध करेंगे, वो हमारे राष्ट्रीय हित है। उदाहरण के लिए भारत की पहले नजदीकियां थी सोवियत संघ से, बाद में हमारी नजदीकियां बढ़ गई अमेरिका से। अमेरिका का साथ, इजराइल का साथ हमारे राष्ट्रीय हित है। परिवर्तनशील है। परिवर्तनशील होने के बाद विवेक कौन तय करेगा राष्ट्रीय हित? ये तय करने वाला होगा मानव का विवेक। फिर क्वेश्चन आता है आपके पास में कि नैतिक मूल्यों का क्या होगा? उन्होंने कहा देखिए नैतिक मूल्य और राष्ट्र के नैतिक मूल्य अलग है। सार्वभौमिक नैतिक मूल्य सत्य, अहिंसा, भाईचारा, दूसरे की मदद करना सेपरेट बात है, निजी जीवन में अपनाओ। लेकिन राष्ट्र के नैतिक मूल्य होंगे क्या? राष्ट्र के नैतिक मूल्य होंगे ये, राष्ट्र की सुरक्षा, यानी कि राष्ट्र के नैतिक मूल्य यही नैतिकता है, राष्ट्रीय नैतिकता। ठीक है, एक देश का प्रधानमंत्री बोल रहा है कि मैंने दूसरे देश के साथ में आपका देश बेच दिया क्योंकि वो बेचारा कमजोर था, तो भैया वो बेवकूफ है। राष्ट्र का नैतिक मूल्य ये है, उसका गतिविधि अनैतिक मानी जाएगी मोर्गेंथाऊ के अनुसार। शक्ति प्राप्त करने का करना यह भी राष्ट्र का नैतिक मूल्य है। नागरिकों का जीवन यह भी राष्ट्र का नैतिक मूल्य है। संपत्ति की रक्षा करना, नागरिकों की विकास की आकांक्षा करना, यह भी नैतिक मूल्य ही है। राजनीतिक क्षेत्र कैसा होगा? राजनीतिक क्षेत्र एक स्वायत्त क्षेत्र होगा। राजनीतिक क्षेत्र कैसा होगा? एक स्वायत्त क्षेत्र होगा। इसका मतलब किसी अन्य क्षेत्र से पे, पे, से निर्भर नहीं होगा अन्य क्षेत्र पे, और किसी अन्य क्षेत्र से प्रभावित भी नहीं होगा। मेरे ख्याल से पॉइंट क्लियर है आप लोगों को, है ना? यथार्थवाद समझ में आया? आदर्शवाद के विपरीत है कि नहीं है? यथार्थवाद आदर्शवाद के विपरीत है या नहीं है? मोर्गेंथाऊ की अपनी थ्योरी है, आदर्शवादियों की अपनी थ्योरी है। किसी और क्लास में आदर्शवाद भी डिस्कस करेंगे। Thank you so much.